हेले दोस्तों आप सभी को पता होगा आप गोलो को आफली को अपने PC में 100% पले कर सकते हैं यदि आपको नहीं पता तो इस वीडियो को पूरा देखें मैं आपको गारंटी देता हूँ आपकी दिन 100% वर्क करेगी तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपने RPCS3 का Emulator और इसके System Software को डाउनलोड करना है और इसके बाद Game को और यहां पर RPCS3 को सर्च करते हैं और इसके बाद आपने Download पर क्लिक करना है और इसको यहां से क्लोज कर देते हैं और नीचे चलते हैं तो फिलाल दोस्तों आप यहां पर क्लोज कर देता हूं तो इसके बाद दोस्तों आपने Quick Start पर जाने है और दोस्ति यहां से आप अपने System की Requirements चेक कर सकते हैं तो इसके बाद आपने नीचे आना है और इसको आप पढ़ सकते हैं और यहां से दोस्तों आपने System Software को डाउनलोड करना है और Visual C++ 2019 को तो पहले Software क डाउनलोड कर लेते हैं तो इस पर क्लिक करते हैं और दोस्तों अगर आपका यह Software डाउनलोड नहीं हो तो आपने क्या करना है Simply तो आपने Internet Download Manager में जाना है तो यह 100% डाउनलोड होगा आपका ठीक है तो आप यहां पर देख सकते हैं यह मैंने पहले से कर रखा था इसलिए इसको मैं यहां पर क्लोज कर देता हूं और इसके बात दोस्तों आपने Visual C++ 2019 को डाउनलोड करना है और दोस्तों यह भी फाइल मैंने पहले से डाउनलोड कर रखिया और इंस्टाल कर रखिया तो इसको अगर आपने इंस्टाल नहीं किया तो इसे आप अपने PC में इंस्टाल कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों आपने गेम को डाउनलोड कर लेना है वो आप किसी वेब साइट से कर सकते हैं अगर आपको नहीं पता तो comment box में comment कर सकते हैं और इसके बाद दोस्तों आपने RPCS3 Amulator को extract करना है और इसको एक बार हम यहां पर रख देते हैं और इसको open करते हैं और इसका shortcut create कर लेते हैं दोस्तों right-click करते हैं send to कर जाना है कर देक्सटों create shortcut इसके बाद इसको भी यहां पर रख देते हैं और इसको open कर देते हैं और इसके अंदर हमने यह ps3 का software है हमारा PC3 software इसके अंदर install करना है यह चैक कर करके continue कर देते हैं और दोस्ते इसके बाद आपने फाइल में जाना है और इंस्टाल फ्रम्वेर करना है अपने ठीक है तो इसके बाद हमारा इसके कमेर नीचे देख लिए देक्स्टोप पे जाना है PS3 Software में जाना है इस पर डबल क्लिक करते हैं यह ओपन भी कर सकते हैं ठीक है तो हमारा यह ओल्ड बज्जन है ठीक है लेटेस्ट 4.89 था और मैं इसमें ट्राइक कर रहा हूं 4.88 तो मैं ओल्ड फर्जन ही इंस्टाल कर रहा हूं फिलाल यह मने डाउ पाहिया तो नबे, हमारे सक्सेयल इंस्टाल कर ना है तो इसके बाद दोस्तों आपने हमारे पास एक फोलडर गेम है इसके लिए आपने फाइल में जाना है एड़ गेम करना है क्योंकि फॉल्डर गेम है अब दोस्तों आपकी यह पीकेजी अटाया फाइल में होती तो इसे इंस्टाल पीकेजी और रैप का देते हैं और सोप्टेयर को नीचे इंस्टाल करना है तो हमारे फॉल्डर थी पर देख सकते हैं हमारे गेम एड़ हो चुकी है तो इसके बाद दोस्तों इसमें गेम पैच अपलाई करना है इसके लिए आपने मैनेज में जाना है गेम पैचिज में जाना है और आप यहां पर देख सकते हैं मेरे पास काफी सारे गेम पैच है अगर आपके पास यह नही अगर हमारी game update होती तो फिलाल में इस अपडेट नहीं करता है इसको चला के दिखाता हूँ तो इसमें सिर्फ 1.0 का पैच अपलाई करेंगे ठीक है तोभार न कहIns After autopilot को शीवेस को बाड़ हो सकते हैं我र आपने इन सभी पैस को अप्लाई कर 255 के या और temporada की निचा लेगी इनको दियान से अप्लाई करते हैं तो मेंसे अपलाई करना है और आपने यहां से इसके बाद आप 시ब्रेंस नै का न और यहां पर 16 by 960 फ्रेम लिमिट आपने 16 कर देनी आए ठीक है एंटियलाइजिंग आप आटो कर लोगर आपका सिस्टम अच्छा है तो ठीक है फिलाल मैं से डिशेबल कर देता हूं और सेटर क्वालिटी तो मैंने आई कर रखिया अच्छा दिखने चाहिए तो इसके बाद इसके बाद कुछ ज्यादर कुछ नहीं करना है इसके बाद इसके बाद आपने करना है और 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 इसके बाद आपने करना है गेम पैड अगर आपके पास PS4 कंट्रोल है तो उसे कनेक्ट कर लो अधर्वाइज आप कीबोर्ड से भी चला सकते हैं फिलाल मैंने यह सेटिंग कर रख किया है तो इसी सेटिंग से मैं आपको गोड़ ओफ वार 3 को चला कर दिखाऊंगा और अगर आप अधिक जानना चाहते हैं कैसी बैस्ट सेटिंग करने आपने कीबोर्ड की तो इसके लिए आप मेरी वीडियो देख सकते हैं या तो इसकी एंडर स्क्रीन में मिलेगा आपको या इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक च चिला के दिखा देता हूं ठीक है तो दोस्तों पिछली वीडियो की तरह भी यह वीडियो भी सो परसेंट वर्क करेगी तो पिछली तो दोस्तों पतानी किस वज़े से उस पे कोपी राइट आ चुका था इसलिए वो मुझे अटानी पड़ी तो इस पे देखते हैं दोस्त किस में एड करूंगा तो वह दिक्कत होजेगी सायद क्या पता फिर से स्ट्राइक ना आजए पातानी किस वज़े से आई थी तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर हमारे गेम सो परसेंट वर्क कर रही हैं ठीक है यहां पी इंफ सिस्टम की परफोर्स मैंस चेक कर सकत है परबोर मैंस तो इसको अटाने हैं तो आपने यहां पे वही सिंपल स्टाइब करते हैं तो आज यह आपका को थिक्कत नहीं है तो फिलाल उस्तों आप तो यह थोड़ी सी वीडियो से लेगी फर्स टाइम चलाओगे तो इसको आप स्कीप ने कर सकते हैं इसको फड़ा स ढाण the computer बिएज के बाद के दोस्तो फिलाल हमारे करेत्स आचुका है और हमारे करेट अभर स्टार्टार्ट होगा है, तो इसका थोड़ा सा गेम पले हम स्टार्ट करके देखेंगे और देखो यहां पर हम stop करेंगे तो रुक जाएगी और यहीं से emulator से start हो जाएगी ठीक है तो इसका पहले में थोड़ा सा यहां से ठीक है चलने देखते हैं इसकी वीडियो start होगी पहले तो तो keyboard से start करेंगे ठीक है दोस्तों एक मनेंट इसको मैं normal कर लेता हूँ यहीजी कट लेता हूँ आप जल्दी फार हो जाएगी तो फिलाल आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर 100% वर्क करेंगी आपकी गेम बस आपने पैस्ट अपलाई सही तरीके से करने है जैसे उस वीडियो में दिखाए गया है मैंने तो दोस्तों अगर आपके पास बड़ा अच्छा ग्राफिक्स काड़ है इसे 100% वर्क करेंगी मेरे पास दोस्तों और अरक्स वांशु सकते हैं तो इसी में मैं आपके चला जा जा रहा हूँ हूँ कर्णा तो थोड़ी सी वाइट करते हैं इसे देखते हैं रुकते हैं गेम यह चल कि है तो खिलाल आप देख सकते हैं दोस्तों कोई दिख्चतनी है यह जानी है गेम सपीड से चल लिया है एरे रूठ जयात मर जया हूँ नहुए इस थे कचतनी है यह पकड़ के तोड़ू इस विखा दोस्तों आप दोस्तों यहां से अच्छे से उबर चरिया दोस्तों मेरे पीची में और दोस्तों एक और बात यहां पर मैं आपको पताना चाहूंगा इस गेम का मैंने पीची पे एंड भी कर रख्या है और इसी सिस्टम में आप देखना चाहूं तो फिलाल में आप रही आप आपने सिस्टम दिखा देता हूं आपको यहां पर देख सकते हैं RX 570ryph이션 5 gust tre 06 core और दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं इसका गेमपले और इस दोस्तों मैंने इस गेम का एंड भी कर रख है और आप उन वीडियो के देखना चाहो तो देख सकते हैं इसके एंड स्क्रीम में मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन में टीक है तो उसका थोड़ा से गेम प्लेज चलाएंगे दोस्तों जब तक पोसाइडन होर्स को नहीं मारत क्योंकि वहाँ पर दोस्तों है भी हो जबती है गेम से खलाएंगे देखते हैं मारा क्रेटोस कोई दिक्केत नहीं फिरी कर देंगा तुझे पैंशन बुटले कर दोस्तों अरुज्के दोस्तों यजल्दी से चला उगित आया हैं तक को फाइट को फ़ली अरुब सब से जुरी बात यि पासंद आए यृची तो यसे लाइक कीजिए केजए इसे बासंद बção मैरे चैनल को अबसक्राइब कीजिए क्योंकि दोस्ते एक ही वीडियो वायरल होई ती यही टिलेट होगी दिमाग खराब हो गया एक ही वीडियो चली थी यही खतम होगी चलो इसको वायरल करती है दोस्तों अगर आपकी चल जाए तो ऐसा 200% चलेगी कुछ प्रोग्लम आए तो कमेंट कीजिए कमेंट वोक्स में तो कले में इनको इसको प्रकड़ के मारें चल भी उड़ा दिमा तुझे तो आप देखते हैं दोस्ते यहां पर कोई दिक्टत ने पिल्कूल अच्छे ग्राफिक्स क्वालिटी में चल लिया हमारी गेंट तो फर फोड़ी सी फाइट ओर करेंगे पोसाइडन होर्स के साथ देखते हैं हम आपे हमारे गेंट दुखेटी है नहीं है जल भाई आपकी बार देश्ट जल्दी ते टिकाने लागा तो फोड़ी अप्टरी जल्दी मर्जा जल्दी निमर रहे हैं तो आप दोस्ते यहां पर देख सकते हैं हमेरी कोर्टी के आथ पास में अप्लिटी कोड़ी काम हो जाकती है और जो सई सीन होते हैं उसको बढ़ जाकती है तो तो अगर आपके बाद सब्सक्राइब तो आपकी भी अंडर्ड पर्षेंट वर्क करें गिये और इसके बाद एक मैक टूडे बनाओना में पहले कि रहे हैं गोड़ों पारस कैंशन तो पिछे पिछे गेले वाय मैं जब जब गया यह तो चल भई जब गया यह तो गया यह तो गया तो गया है हम आ चुके हैं काम पर आ गए माउंट ओलंपियास ठीक है तो ऊपर चल के इसको रोग देता हमें थोड़ा सब चल को कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों तो फिलाल दोस्तों इसको यहां पर मैं रोग देता हूं कोई दिक्कत नहीं है यह मैं पीछे कर रहा हूं आपके लैप्ट राइट कोई दिक्कत नहीं है यह हमने की बोर्ड से चला रहा हूं दोस्तों और यहां से देख नंबर गयाब करने आ दोस्तों फिलाल में यहां पर गेम को रोक देखता हूं, ठीक है? ओके दोस्तों अगर आपके वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक कीजिए, सेर कीजिए और अमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्स वर वाचिंग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में